इस पूरे मुखाबले की जैसे इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला होता है वैसे ही कुछ दोस्तों अफगानिस्तान इस स्कॉटलेंड का मुकाबला भी था क्योंकि इंडिया अभी तक 5-20 वर्लिकप मुकाबलों के मैचस में पाकिस्तान को 5 बार हराई थी और 6 बार जब मैच हुआ तो पाकिस्तान इंडिया को हरा दिया ये तिहास बदल दिया वैसे कुछ हाल दोस्तों अफगानिस्तान इस स्कॉटलेंड की बीच भी देखने को मिलता है कि अभी तक 6-20 आइस मैच में आमने सामने थी और 6 बार अफगानिस्तान जी ती खिलाडियो कोल आउट मारा और साथी साथ एक बहतरिन पारी खेली कौन सा गेंदबाज आज मैच में चमका उसकी भी जानकारी देंगे और बल्ले से किसने कमाल दिखा है वो भी आपको बदाएंगे लेकिन चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब नहीं किये तो जल सी जल चैनल सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अब्डेट पासकें तो अफगानिस्तान स्कॉटलेंड के भी इस चार्जा के शांदाल स्टेडियम में मकाबला नमबर 17 खेला जा रहा था जहां पहले अफगानिस्तान ने टोस जितकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया बात करें सूपर ट्वेल के इस मकाबले की अफगानिस्तान की प्लेइंग लेबन की तो हज़रत अल्ला जजाजी मुहमद शहजाद दो विकिट कीपर बल्लेबाज है रहमनुल्ला गुर्बाज, अजगर अफगान, नजीबुल्ला जर्दान, मुहमद नभी जो कफटान है गुलावदीन नेब, राशित खान, करीम जनाद, नवीन उलक और मुजीबुर रहमान महीं बात करें स्कॉटलेंड की तो जियोर्ज मुंसी, काईली कोटरेज जिनका कफटान है बल्लेबाजों और गेनबाजों के दम पर बाकी टीमों को रौन सकते थे, उन्होंने आमान, पापुआ निगिनी और निदरलेंड जैसे टीमों को मात दी थी, लेकिन यहां पर जब इनके सामने अफगानिस्तान आई तो इनके रौंग्टे खड़े हो गए और रौंग्ट जाने की करीब 35 गेनों में 54 अनकी पार्टनर्शिप इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा बल्ले का योगदान 15 गेनों 22 रन मुहम्मद सहजाद ने बनाया थे दो चोके एक छके के मदद से दूसरी तरव हजरत अलला का भी बल्ला आग उगला था 146.67 का स्ट्रैक रेट मुहम्माद सहजाद का भी देखने को मिला और 146.67 का स्ट्रैक रेट हज़्जाद जजाजी का भी देखने को मिला लेकिन 15 पर 22 की पारी खेले साफियान शरीफ ने पहला विकिट लिया था इनका और दो चोके एक छक्के तब तक मुहम्मद सेजाद जड़ चुके थे आज का दोस्तों स्टेडियम चोटा था लेकिन आई पेल के जब मुकाबले हो रहे थे तो ये पिछ बल्ले बाजी के लिए उतनी अनुकूल दिख नहीं रहे थी लेकिन आज की मुकाबले की बात करें तो ताबर तोड़ बल्ले बाजी भी 10 से प्लस चक्के देखने को मिले अ उसम्बला 5 गेंद पर हजरत उल्ला जजाजी यहां पर 44 रन की पारी 30 गेंदों में खेले कर होते हैं आउट 3 चोक यह 3 चक्के इंकिस पारी में 46 का होता है स्ट्रैक रिट मार्क वोड डालेक्ट इनको बॉल्ड मारते हैं आउट और हजरत उल्ला जजाजी का यह पारी होत पूरा मेला लूट लिया बात करें गुर्बास की पारी के तो इन्होंने दिल जीत लिया 37 गेंदों में 46 रन इन्होंने बनाए एक चोका और चार चक्के लगाए ऐसा कमाल तो कैरीबियन खिलाड़ी करते कि चोके कम चक्के जादा लगाते हैं लेकिन आज गुर्बास में 4 चक्के लगाए मैदान का पूरा इस्तिमाल करा नजीब उल्ला ने भी दूसरे चोड़ से 34 गेंदों में 46 रन की ताबर तोड़ पारी खेली पांच चोके तीन चक्के इन्होंने भी लगाए बात करें दोस्तों तो जब मैच की आखरी मतलब 20 वे ओवर की खतम होने की दो ग मुहम्माद सहजाद का विकेड साफियान शरीफ ने लिया था हदरतुलाद अजजाजी का विकेड मार्क वोट ने लिया था कप्तान मुहम्माद नभी 4 गेंदों में 11 रन मनाये थे दो चोके की मदस्वे पहली गेंद पर आते चोका लगाया पिर यहाँ पर एक सिंगर लि बीच देखने को मिली थी नजीब उल्ला के साथ, दोनों ने दोस्तों करीब 20 रन से प्लस की पार्टनर्शिप करी ताबर तोड तरीके से, जहां 9.5 वे ओवर तक टीम का 82 रन था, तो यह 18.3 ओवर तक गेंद पर आया, 119 रन पर गुरवास का वेकिट, तो मतलब आप समझ सक कितनी बहतरी निंदों ने पारी खेली थी और जो शुरुबात मिली थी उसको continue भी रखा, 119 रन पर ती ओवर अफगानिस्तान की टीम बनाती चली गई, तो यानि कि T20 वर्ल्ल कप में बाकी टीमों के लिए खत्रा पैदा कर सकती है, अफगानिस्तान की टीम, क्यूंकि इस तो तीनों में काबले बड़े ही इज़त के साथ यह जीत कर यहां तक पहुंची है, तो मतलब इनके सामने अच्छा मुका था कि यहां से जीते और आगे बढ़े, लेकिन स्कॉटलेंड की जब ऑपनिंग पार्टनर शिरिफ हुई, तो काईली कोट्रेस दोस्तों क्या सकते दोस्तों कि वहां से कुछ नहीं बचा था मैच में, वो पूरा ही मैच मुझीब ने पलड़ दिया था और आधा समय से पहले ही अफगानिस्तान की जोली में लाकर दिय दिया था वो मैच, क्योंकि मुझीब ने दोस्तों जो चोते ओवर की दूसरी गेन थी, उस पर पहले क की चटी गेन पर रिची बैरिंग्टन का विकेट लेते हैं, रिची बैरिंग्टन भी तीन गेन का सामना करके मिना खाता खोले मुझीब की गेन पर होते हैं, लबी डबलू आउट, एक ओवर के अंदर मुझीब तीन विकेट लेते हैं, जिसकी वज़े से यहां पूरी पा 28 रन पर आया था तो 28 रन पर ही तीन विकेट गिर गए फिर 30 रन पर चौथा विकेट आया उसके बाद छटे ओवर की तीसरी गेन जब टीम का स्कोर 36 रन था तो जो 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 ऑपनिंग कर रहे थे वो 18 गेनों 25 रन दो चोके दो चके की मदद से खेल ले थे एक तो दिक्कत वाल और फिर से यानि कि जो साथ वह ओवर था उसमें एक और विकेट आता है साथ वह ओवर में दोस्तों यहां विकेट मिचल लीज्क का होता और इस बार होते है करामाती खान जाचित खान जो पांच गेन खेल ले चलता कर देते हैं क्रीस ग्रीफ दूसरे चोड़ से दोस्तों गेन बाजी देखकर दिल खुश हो गया पांच विकेट दोस्तों ने आज की मुकाबले में चार ओवर के अंदर उसके बाद जोस डेवी बल्ले बाजी कर रहे होते हैं साथ गेन दो में चारन ना कर राशित खान उनका विकेट लेते हैं राशित खान क्रिस ग्रीप्स का व शोड़ खान के खाती कि अगर बात करें तो डो देसामल अब दो गेन यानि कि चोदा गेन नो रहां डीकर राशित खान ने चार विकेट जट के वहि हैंनु वीन उलहक ने दो ओवर में 12 रन देते वे एक विकेट जटका मतलब मुझीबूर रहमान ने पांच विकेट क्या गजब की गेन बाजी करी तो मतलब ये गेन बाजी का ओल डाउंडर परडशन के दम पर स्कॉटलेंड की टीम को साथ रन उपर ओल आउट मारा टीम ने 11 ओवर विकेट नवीनूल हक के खाते में गया इसी किदम पर बात करें पॉइंट स्टेवल की आएसी सी मैंस्टी ट्वंटी वर्ल्लकाप 2021 की पॉइंट स्टेवल की तो दोस्तों अफगानिस्तान की टीम की जीत से पाकिस्तान को बड़ा नुकसान हुआ है क्योंकि 130 रन से जीत हा अफगानिस्तान की पाकिस्तान को पचाड दिया है और अफगानिस्तान का नएट रन नेट का में जीती तो वह वह बहुत करारी हार की वज़िस दोस्तों इनका नेट रन नेट मैंस में होगा जो इनको पूरे सीजन अडने वाले है अफगानिस्तान के खिलाड़ी मुजीबुर रह्मान राशित खान और इनके बल्लेबाजों के दम पर ये मुकाबला अफगानिस्तान ने 139 से जिता मैच नमबर 17 का होता यहीं परन्त आप दोस्तों ICC मैंस T20 वर्ल्ड कप के मुकाबले स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क स्पोर्सकी रिपोर्ट